हेलो क्रिएटर्स, तो आज हम देखेंगे कि UNITY में स्प्लैश इमेज कैसी बनाई जाती है। जैसे आपका वीडियो या कोई भी ऐप लॉन्च होता है तो उसमें एक लोगो आता है इंट्रो, तो वो कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जाना है यहाँ फाइल्स में, यहाँ ये बिल्ड सेटिंग मिलेगा, तो इस पे जा सकते हैं, या तो आप कंट्रो अपने की कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस बी दबा दीजिए, तो आपकी स्क्रीन कुछ ऐसी ओपन हो जाएगी। तो ये लॉन्च हो गया है। तो अब आपको यहाँ प्लेयर सेटिंग में जाना है। तो प्ले प्लेयर सेटिंग का आपका ऐसा रहेगा कुछ ये, तो आपको यहाँ एंड्रॉयड प्लेयर दिखेगा, कुछ इस तरह सा, इस तरीके का आपका दिखेगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको आपका जो ये है वो कुछ इस तरह दिखेगा। तो आपका जो यहाँ स्प्लैश इमेज लिखा है इस पर जाना है। ये स्प्लैश इमेज लिखा है, ये आपका पूरा स्प्लैश इमेज का ये है। फिर इसमें नॉन टेक्सचर टू डी लिखा है, तो आपको इसको सेलेक्ट करना है। तो जिसमें आपकी जो इमेज यहाँ आपने सेव की होगी वो यहाँ आ जाएगी। तो उसके लिए सबसे पहले आपको चलना पड़ेगा, आपको पहले यहाँ एक इमेज अपलोड करनी पड़ेगी। ये जो इमेज है इसको आपको ड्रैग, रुक, इसको सीधा कर देता हूँ, इमेज सीधी हो गई, इसको यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है आपको। ये इमेज ऐड हो गई है। तो अब वापस चलते हैं हम इस पर, हमारी स्क्रीन पे। तो आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, ये आ गई आपकी स्लाइड टू, इसको सेलेक्ट करके एंटर। ये देखिए ये हो गई। फिर इसका प्रीव्यू चेक करते हैं, इसको कट कर देते हैं और वापस स्प्लैश इमेज में जाके इसका प्रीव्यू चेक करते हैं। तो ये जो है आपका मेड इन UNITY के बाद आपका इसमें आ जाएगा। ये आपको शो नहीं करेगा, अगर आपका पेड वर्जन है तो ही ये आपको यहाँ आपकी स्क्रीन पे शो करेगा, वरना वो आपको यहाँ प्रीव्यू नहीं दिखाएगा। और फिर यहाँ आप अपने लोगो लगा सकते हो। तो लोगो इमेज का ही लोगो कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसी को इस पर क्लिक करके यहाँ इंस्पेक्टर में उसका डिफ़ॉल्ट है, ये देखिए इतना सब है, तो इसको स्प्राइट में करना है, स्प्राइट एंड UI अप्लाई।
अब ये जो है ये आपकी ये बन गई, स्प्राइट बन गई है, तो जिसको आप अभी इसमें ऐड कर सकते हो। ये जो स्प्राइट टू डी है इसमें, तो इसमें ऐड नहीं होगा। जो स्प्राइट लिखा है ना, इसी में आपसे भी ये इमेज ऐड कर सकते हो। ये देखो प्रीव्यू देख लो अब आप उसका पीछे का बैकग्राउंड। तो ये जैसे हमने ऐड कर ली तो ये बैकग्राउंड इमेज रहेगी उसकी। तो जैसे वो आपका लोगो आएगा उसका ये बैकग्राउंड रहेगा ये इमेज। तो जैसे कि आपने अभी इसका प्रीव्यू देखा, तो जो ये है उसकी जो ओपेसिटी है वो कितनी रखी रखनी है आपको, ज़ीरो पे रखनी है या कैसे रखनी है। ये जो ब्लर बैकग्राउंड है इसको अब हम अनचेक करते हैं और इसका फिर से प्रीव्यू देखते हैं, तो ये क्लियर दिख रहा है। और अगर वहीं हमने इसका जो बैकग्राउंड ब्लर कर दिया तो वापस पहले जैसा दिखेगा। ये देखिए ब्लैक ब्लर ब्लर दिख रहा है और डार्क ऑन लाइट। ये देखो इसको स्टैटिक्स में कस्टम, ठीक है। फिर आपका जो अगर आपका पेड वर्जन है तो यहाँ आपको अनचेक का ऑप्शन दिखेगा, जिससे कि आपका जो ऐप है उसमें UNITY का कोई लोगो नहीं दिखाई देगा कि आपको UNITY का लोगो दिखाना है कि नहीं दिखाना है, ये ऑप्शन आपका अनलॉक हो जाता है। तो अब हमने देख लिया इसमें कि ये सब ऐड कर दिया है, इमेज ऐड कर दी, बैकग्राउंड इमेज ऐड कर दिए। और अब देखेंगे अगर पहले UNITY का अब सीक्वेंट वाइज सीक्वेंट, अब हम उसको सीक्वेंस वाइज देखेंगे। तो पहले आएगा UNITY का लोगो, फिर यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे तो आप अपना लोगो भी लगा सकते हो। तो इसको, इसी को आप यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। तो अब इसका प्रीव्यू देखते हैं। ये देखो पहले UNITY का लोगो आया, फिर आपका ये आपका, आपका भी लोगो आ गया। और वहीं अगर हम सिर्फ सिर्फ ये UNITY लोगो बिलो रखेंगे तो आपका जो एक और लोगो है वो उसके ऊपर आ जाएगा, ये वाला। आप देखते हैं, ये देखो UNITY का लोगो नीचे है और वो ऊपर है। तो ऐसे भी आप कर सकते हैं, अगर आपको दोनों एक साथ रखना है तो दोनों भी रख सकते हैं। यहाँ से आप इसका टाइम ड्यूरेशन चेक कर सकते हो, इसको कितना रखना है आपको। अब हम इसको कर लेंगे एट सेकेंड, फाइव सेकेंड्स। तो अब इसका प्रीव्यू देखते हैं। ये ज़्यादा बड़ा बड़ा होता जा रहा है। और वहीं अगर हम सिर्फ इसको सीक्वेंस वाइज रखेंगे तो इसका जो एवरेज व्यू है फाइव सेकेंड, इसका टू सेकेंड है। तो अब इसका प्रीव्यू भी चेक कर लेते हैं, ये कैसा दिखेगा। आपका जो UNITY का लोगो था वो बहुत कम रुका था, और जो आपका लोगो था, जो हमारे चैनल को जो लोगो रखा था हमने, तो वो ज़्यादा देर था क्योंकि हमने इसका टाइम यहाँ से चेंज कर दिया था। इसका जो ड्यूरेशन है वो सिर्फ टू सेकेंड्स के लिए अवेलेबल है, और वो जो हमारा लोगो है उसका ड्यूरेशन फाइव सेकेंड्स है, ठीक है। तो अब बारी आती है कि जो आपका UNITY है उसका जो आपका ऐप का आइकॉन वो कैसा दिखेगा। तो ऐप के आइकन के लिए भी आपको यहीं पे सेलेक्ट करना है। अभी हमारे पास कोई टू डी इमेज नहीं है तो वापस आपको इसी को वापस एक और बार ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। ये आपका जो इम, इमेज रहेगी आपके ऐप की आइकॉन आइकॉन रहेगी वो ये रहेगी। और फिर यहाँ आइकन पे जाएंगे तो आप हर जगह आपकी वही इमेज दिख रही है। और रेजोल्यूशन प्रेजेंटेशन ये अलग है। आ, अभी आपने स्प्लैश इमेज ऐड कर ली सब में, ठीक है, और आइकन इमेज के आइकन भी सेट कर लिए। अब यहाँ कंपनी का नाम डाल दीजिए, आपकी कोई कंपनी है तो मैं भी डाल देता HIGH TECH. तो आपका जो पैकेज नेम है वो भी चेंज हो जाएगा। हम्म ये देखिए high tech dot new project. तो यहाँ आपने अपनी कंपनी का ना, नाम डाल दिया और यहाँ UNITY प्रोजेक्ट पे आप गेम का नाम डाल दो स्प्लैश इमेज।
ये देखिए com dot high tech dot splash image, तो ये आपका पैकेज नेम हो गया। हम्म तो फिर अभी के लिए इतना ही। तो इस वीडियो में हमने देखा स्प्लैश इमेज कैसे ऐड करते हैं और आइकन कैसे ऐड करते हैं। तो अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब हमारे और भी वीडियोस बनेंगे नहीं, तो अब हम और भी चीज़ें हैं इसकी, जैसे बिल्ड कैसे निकालते हैं और इसका एक TUTORIAL बनाएंगे कि इसको आप यूज़ कैसे किया जाता है। और ये सब जानने के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और प्लीज़ सपोर्ट गाइस। और हाँ, कल हम लोग हमारी टीम के साथ लाइव आए थे, तो अगर उसमें हमने सिखाया था कि आपको Website कैसे बनानी है, Website का इंट्रोडक्शन दिया था और डोमेन कैसे ख़रीदना है, सब कुछ उसमें बताया था। और अगर आप भी Website खरी-, Website बनाने में या क्रिएट करने में इंटरेस्टेड हैं तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिए। ओके, तो फिर तब तक के लिए बाय गाइज, और प्लीज़ हम, आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए।